नमस्कार दोस्तों, मैं Kumar Sittu और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Kumar Sittu. दोस्तों, आज बात करते हैं pnb csp से आप अकाउंट खोल तो लेते हैं, लेकिन उसमें बहुत से आप प्रक्रिया बाकी रहता है जो आपको करना रहता है। दोस्तों, मैंने मान लिया कि आपने pnb csp में अकाउंट खोल लिया, किसी कस्टमर का आप अपने ग्राहक सेवा केंद्र से उसका अकाउंट खोल लिया। खोलने के बाद क्या प्रक्रिया करना पड़ता है? दोस्तों, अकाउंट खोलने के बाद तो आप उस अकाउंट में सिर्फ पैसा जमा कर सकते हैं, ना कि उसको इमीडिएटली कोई ज़रूरत पड़े तो आप उसका पैसा निकाल सकते हैं, चाहे अगले दिन निकाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते हैं। आप उसको अकाउंट नंबर इमीडिएटली दे सकते हैं, लेकिन आप कस्टमर बोलेगा कि क्या हम पैसा जम, जमा जमा तो कर सकता है पर निकासी नहीं कर सकता है। क्यों नहीं कर सकता है? क्योंकि दोस्तों उस कस्टमर का अकाउंट जो होता है अनफ्रीज रहता है। तो दोस्तों वीडियो में यही जानेंगे कि कस्टमर के अकाउंट जब खोलते हैं तो उसको अनफ्रीज कैसे करना है, और बहुत सारा उसमें अभी प्रक्रिया है जिसे करने के बाद उस कस्टमर का खाता जो है परमानेंट चालू हो जाता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर मैंने मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मान लिया हमने किसी कस्टमर का अकाउंट खोल लिया। अकाउंट खोलने के बाद फॉर्म प्रिंट करके उस पर सिग्नेचर करवा के फ़ोटो लगा के साइन करवा लिया मैंने। दोस्तों अकाउंट नंबर मैंने कस्टमर को दे दिया। तो दोस्तों कस्टमर का अकाउंट नंबर देने के बाद कस्टमर के अकाउंट में पैसे क्रेडिट होंगे, डेबिट नहीं हो पाएंगे। डेबिट करने के करने के लिए क्या करना पड़ेगा, उस फॉर्म को आपको ब्रांच ले जाना है। ब्रांच ले जाने के बाद कस्टमर का सिग्नेचर फ़ोटो अपलोड करना है, स्कैन करना है और कंप्यूटर में अपलोड करना है ब्रांच में जाकर। अपलोड करने के बाद मैनेजर से बोलना है कि मैंने ये अकाउंट खोला है, दो चार जितने भी अकाउंट खोले होंगे सबको आपको स्कैन करके साइन अपलोड करके। तो दोस्त मैनेजर को बोलना है कि मैंने ये सारे काम कर दिया है। तो मैनेजर से बोलना है कि ये जितने भी अकाउंट हैं उसके अनफ्रीज कर दीजिए, क्योंकि CSP से जितने भी अकाउंट खुलता है, ग्राहक सेवा केंद्र से जितने भी अकाउंट खुलते हैं वो फ्रीज रहता है, उसमें आप डेबिट नहीं कर सकते हैं, पैसा क्रेडिट हो जाता है। लेकिन कस्टमर चाहेगा कि हम 500 डाल के और चाहे हज़ार रुपये डाल के निकाल लें तो नहीं निकलेगा, उसको आपको एक करना कराना ही पड़ेगा। आप उसको पहले सिग्नेचर फ़ोटो अपलोड करके ब्रांच से अनफ्रीज कराना पड़ता है, तब जाकर उस अकाउंट से डेबिट क्रेडिट पैसे हो सकते हैं। तो आपको मैनेजर से बोलना है, मैनेजर आपके फॉर्म को लेगा और जितने भी सिग्नेचर अपलोड किए होंगे उसको वेरीफाई करके आप जितने भी खाता खोले होंगे उनको अनफ्रीज करेगा। उसके बाद जो आप खाता खोलते हैं वो परमानेंट चालू हो जाता है। तो दोस्तों यही प्रक्रिया है आपको खाता खोलने के लेकर ब्रांच तक जो काम बाकी रहता है उसे पूरा करने का। तो दोस्तों उसके बाद ही कस्टमर का खाता जो है कंप्लीट रूप से चालू हो जाता है।
तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी? अगर थोड़ा सा भी अच्छी लगी है तो वीडियो का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपको कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में आप मैसेज कर सकते हैं। Thank you, जय हिंद दोस्तों।